हम किस्मत की बात करते हैं, हम कहते हैं कि जीवन की कई चीजे पहले सिते हैं, तो अगर सब कुछ पहले सिते हैं, तो अलग-अलग हालातों में अपनी समझ का उप्योग करने का सवाल ही कहां पैदा होता है? किस्मत के बारे में किसमें बात की? क्या मैंने की? आपने नहीं की लेकिन आमतोर पर सब करते हैं अगर कुछ होता है तो वे कहेंगे आपकी किस्मत ऐसी है ये किस्मत है ये किस्मत का खेल है बहुत से लोग ऐसा ही मानते हैं आपने अपने जीवन में जो भी बेवकूफियों की हैं ये उनसे बच निकलने का असान तरीका है. किस्मत उन सभी वेवकूफियों से भागने का असान तरीका है, जो आपने जीवन में की हैं, ओ, मेरी किस्मत ही ऐसी है, इसी लिए मैं ऐसा हूँ. आप जिसे किस्मत मानते हैं, वो भी आपके खुद की बनाई हुई है आप उसे अंजाने में बनाते हैं आप उसे जगरूपता के साथ भी बना सकते हैं आपके जीवन के कुछ पैरमीटर्स हैं उस दिन किसी ने कर्म के बारे में पूछा था और हमने इस पर चर्चा की थी आपने अंजाने में अपने लिए खुद एक software लिखा है इसलिए आपका जुकाव भी उसी ओर है आप चाहे जितनी भी कोशिश कर लें वो उसी देशा में जाते रहता है आप इधर जाना चाहते हैं लेकिन वो आपको उधर ले जाता रहता है क्योंकि आपका software वैसा है वो कुछ प्रिवृत्तियां पैदा करता है और उस दिशा में बढ़ने लगता है इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपने दिशा नहीं बदल सकते हाँ, ये काफी मजबूर करता है शरीर और मन से भी परे का जोर लगाना होगा इसे पूरी तरह बदल कर नई दिशा देने के लिए हम यहाँ जो कर रहे हैं उसका पूरा विज्ञान बस यही है अगर आप अपनी उर्जा को थोड़ा और लचीला बना लें अगर आप अपनी जीवन उर्जा पर थोड़ी और महारत हासल कर लें अपने शरीर और मन पर थोड़ी और महारत हासल कर लें तो आप देखेंगे कि आप सौ प्रतिशत अपनी किस्मत के मालिक बन जाएंगे मैं एक ऐसे विज्ञान की बात कर रहा हूँ जिससे आप उस गर्भ को भी चुन सकते हैं जिसमें आप पैदा हुए हैं अभी भी आप ही इसे चुन रहे हैं लेकिन आप अंजाने में चुन रहे हैं आप इसे जागरुकता के साथ भी चुन सकते हैं पैदा होना है या नहीं होना ये भी चुना जा सकता है बात सिर्फ इतनी है कि अपने जीवन के कितने हिस्से को आपने हाथ में लिया है तो आपके जीवन और आपकी किस्मत का करीब 50 से 60 प्रतिशत आपके हाथों में होगा. अगर जीवन उड़ जाओं पर आपकी महारत हो जाए, तो आपकी किस्मत 100 प्रतिशत आपके हाथों में होगी.